गुर्बानिंग वैलकम तो कंप्यूटर साइंस टुजूरियल चैनल दोस्तों आज इस क्लास के अंदर हम पीडियेफ रीडियर के बहुत इंपॉर्टेंट और स्पेशल फीचर के बारे में बात करने जा रहा है आपने देखा होगा दोस्तों कई बार जब हम स्टडी करते है तो एस्टडी के लिए हम जनरली पीडियेफ फाइल्स की हैप लेते हैं हमारकास multiple पीडियेफ फाइल्स होती है और चबाम इन पीडियेफ फाइल्स को पढ़ते है तो पढ़कर हम ठंक जाते हैं यह हमारे आँखों में दार्द होने लगता है दोस्तों अगर आप सभी भी किसी प्रॉब्लम से भरेशान है तो आप सभी के लिए कुट न्यूस है अड़ पीडियेफ रीडियर के अंदर एक स्पेशल फीचर होता है और यह स्पेशल फीचर आपकी पीडियेफ फैल के कंटेंट को आपको पीडियेफ फैल के कंटेंट को पढ़ने की अवश्यक्ता नहीं है आप पीडियेफ रीडियर की हाल्प से टेक्स कंटेंट को वाइस में पढ़तर सुन सकते हैं देखिए अब इस फीचर का यूज हम कैसे करेंगे दोस्तों इसके लिए मैंने अपने टेक्स्ट आप प इस फाइल के अंदर 27 पेजिस है अब 27 पेजिस पढ़ने मुझे टाइम भी ज्यादा लगेगा प्लस मेरी आपको मेरी भी हो सकता है कुछ देर के बाद दर्द होना है तो आपको इन कंटेंट को मैनुवल पढ़ने की रिक्वार्मेंट नहीं है पीडियेफ रीडर इन सभी कंटेंट को टेक्स्ट से वाइस में तरबढ़ करके आपको सुनाएगा देखिए कैसे इसके लिए सबसे पहले आप बिगनिंग आप दा फाइल आजाएए फाइल के स्टार्ट मेर आके आप यहां देख सकते हैं व्यू मेनू है और व्यू मेनू में सबसे लास्ट में एक एक उप्शन है रीड आउट लाउड आप इस पर क्लिक करें क्लिक करने बाद आप देख सकते हैं एक उप्शन एनेबल है अक्टिवेट रीड आउट लाउड आप इस पर क्लिक करने क्लिक करते ही रीडिंग फीचर पीडिएफ में एनेबल हो जाएगा अब जिस भी कंटे को आप voice में convert करना चाहते हैं उस paragraph से पहले आके just आपको click करना होगा for example मैं चाहता हूँ first paragraph text से voice में convert हो जाए तो इसके लिए मुझे first paragraph के start में आके just click करना है फसके लिए पूब सिए कर अपस्थ आप करना है इस भूब आके इसके लिएखेज आपस्दिक से लिएक्पाइब आपस्थिक का लीपशब आप अधर आपको रेडिक को इस्टार करना है तो आप वापस से व्यू मेनु में आ जाए है और व्यू मेनु के अंदर आके यह आप देख सकते हैं आपके पास number of options आ रहा है first deactivate read out loud read this page only अगर आप इस feature का use करते हैं तो यह आपको current page को पढ़के सुनाएगा अगर आप read to end of document पे click करते हैं तो यह feature आपको पूरी pdf file के text content को voice में convert करके सुना देगा तो दोस्तों आपने देखा कि किस तरह से आप pdf के text content को voice में convert कर सकते हैं अगर आपको मेरा यह video पसंद आता है तो आप इस video को अपनी facebook, twitter, blogger पर share कर सकते हैं अगर आपको इस video में कोई doubt है तो आप comment में जाके आप अपने doubt और query लिख सकते हैं आप मुझे मेरे email address और mobile number पर भी contact कर सकते हैं Thank you for watching my video